Laws of motion का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक फ्रिक्शन। फ्रिक्शन क्या होता है? फ्रिक्शन हमारे रिलेटिव मोशन को रोकने की कोशिश करता है। अगर मैं इसे किसी चीज़ को घसीटता हूँ, है ना, इन दोनों के बीच में रिलेटिव मोशन होने वाला है, दोनों को साथ में ले जाऊंगा तो फिर फ्रिक्शन नहीं लगता, एक को रोक रखूँ दूसरे को भेजो तब फ्रिक्शन लगता है, यानी रिलेटिव मोशन को रोकता है। Alright, friction opposes impending motion. Impending का मतलब क्या होता है कि ज़रूरी नहीं है मोशन हो रहा हो तभी फ्रिक्शन लगे, अगर मोशन होने वाला है तो भी फ्रिक्शन लग जाता है। इम्पेंडिंग का मतलब जो होने ही वाला है मोशन। मान लो मैं इस पे ऊपर वाले हाथ को उधर फोर्स लगा रहा हूँ तो मुझे पता है फोर्स लगाऊंगा तो मोशन हो जाएगा। फ्रिक्शन बोलेगा नहीं नहीं नहीं, मोशन होने वाला है, मैं होने ही नहीं दूंगा उसको। फ्रिक्शन पहले ही लगना शुरू होता है, बहुत ज़्यादा फोर्स लगाता हूँ तब मैं इस तरह आगे निकल पाता हूँ। तो इस चीज़ को हमें समझना पड़ेगा। ओके, फ्रिक्शन होता क्यों है? क्योंकि हमारे पास जो सरफेसेस होती हैं देखने में कितनी भी स्मूथ हो, लेकिन इस तरीके से माइक्रोस्कोपिक लेवल पे थोड़ी खुरदुरी होती हैं और इसकी ज़्यादा डिटेल में हमें जाने की ज़रूरत नहीं है। ओके, अब एक बात बताओ, यहाँ पर हमारे पास एक बड़ा ब्लॉक है, एक छोटा सा ब्लॉक है। अगर ये लोग रेस्ट पर हैं तो फ्रिक्शन नहीं लगेगा, लेकिन अगर मैं इसको मूव करने की कोशिश करूँ, मान लो मैंने इसको यहाँ पे खींचना शुरू कर दिया इस तरीके से, वेलोसिटी नहीं दे रहा हूँ, मैंने इसको खींचना शुरू कर दिया, तो अगर मैं इसको खींचना शुरू करता हूँ, अगर यहाँ पर फ्रिक्शन होगा ही नहीं तो ये नीचे से निकल जाएगा, ये निकल के इस तरीके से आगे आ जाएगा। तो देखो ये वाला ब्लॉक यहीं रह जाएगा हवा में, है ना। बेसिकली ये यहीं था, ये वाला ब्लॉक हमारा जो यहाँ था अब वो यहाँ पहुँच चुका है, इसी को मैंने इधर ड्रॉ किया हुआ है। तो आप यहाँ पे समझो कि इन दोनों के बीच में कुछ रिलेटिव मोशन हो गया, ये भाई साहब यहीं रहेगा, ये आगे निकल गए। तो ऐसे केस में रिलेटिव मोशन हो रहा है। अगर फ्रिक्शन यहाँ होता, म्यू की कुछ वैल्यू होती, तो यहाँ पे ज़रूर फ्रिक्शन का फोर्स लगता, रिलेटिव मोशन होने से वो रोकता है। ओके, फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी होती है? फ्रिक्शन का जो फोर्स होता है वो होता है म्यू टाइम्स नॉर्मल रिएक्शन के बराबर। अब इसमें बहुत सारे केसेस आ जाते हैं कि भाई ये मैक्सिमम वैल्यू होती है फ्रिक्शन की, ज़रूरी नहीं है फ्रिक्शन इतना लगे, फ्रिक्शन लग सकता है इतना, ये मैक्सिमम कैपेसिटी है, ज़रूरी नहीं है हमेशा उतना लगे, जितना ज़रूरत होगी उतना ही लगेगा। जैसे इसका एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल देखते हैं। हमारे पास एक ये ब्लॉक रखा हुआ है यहाँ पे, यहाँ पर हमारे पास फ्रिक्शन का कोफिशिएंट की वैल्यू दी है भाई, म्यू की वैल्यू पॉइंट टू है और इसका वजन हमारे पास मास दिया हुआ है हंड्रेड किलोग्राम, तो और मैंने यहाँ पे लगा दिया है टू न्यूटन का इस तरफ से फोर्स। बताओ फ्रिक्शन किस तरफ लगेगा, कितना लगेगा? तो पहली चीज़ तो हम देखते हैं कि भाई अगर हमारे पास म्यू की वैल्यू दी हुई है तो हम लिखेंगे फ्रिक्शन का force will be equal to, है ना, फ्रिक्शन का force will be equal to mu times normal reaction. यहाँ पर नॉर्मल रिएक्शन कितनी लग रही होगी भाई, इस पे नीचे लग रहा होगा हंड्रेड टाइम्स जी, तो उसको अपोज करने के लिए यहाँ पे नॉर्मल रिएक्शन लगी होगी एम जी के बराबर, तो हो जाएगा म्यू टाइम्स एम जी, जिसकी वैल्यू आ जाती है point two multiplied by hundred into hundred, जो आ जाता है मेरे पास टू हंड्रेड न्यूटन। ओके, तो यहाँ पर जो फ्रिक्शन की वैल्यू आई है 200 न्यूटन। अच्छा, मैंने इस तरफ फोर्स लगाया था, इस तरफ मोशन हो जाता, फ्रिक्शन बोलता है मैं मोशन होने ही नहीं दूंगा, तो फ्रिक्शन का फोर्स हमारे पास इस तरफ लगता है, ऐसे फ्रिक्शन का। अब ज़रा यहाँ पे ध्यान से देखो, हमने लगाया था इस तरफ 2 न्यूटन, अगर फ्रिक्शन इस तरफ लग जाएगा 200 न्यूटन तो ये फोर्सेस डिसबैलेंस नहीं हो जाएंगे, इनफैक्ट ये वाला फोर्स ज़्यादा हो जाएगा और हमारे पास इस ब्लॉक का इस तरफ एक्सेलरेशन हो जाएगा। कुछ अजीब ही चीज़ समझ में आ रही है। तो हम फोर्स लगाते हैं, इसको धक्का मारते हैं इस तरफ, और वो उस तरफ उल्टा ही भागने लगता है, बहुत तेज़ी से भागता है, बहुत ज़्यादा एक्सेलरेशन के साथ। तो ऐसा नहीं होता है, इसलिए ये वाली चीज़ गलत है। फ्रिक्शन की वैल्यू यहाँ पे 200 न्यूटन नहीं होगी, हमें यहाँ पे लिखना चाहिए भाई फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू है, है ना, फ्रिक्शन मैक्स पॉसिबल, उसकी वैल्यू 200 न्यूटन है। तो अगर मैं यहाँ पे जो फोर्स बढ़ा रहा हूँ, बढ़ाता जाता बढ़ाता जाता बढ़ाता जाता बढ़ाता जाता, तो फ्रिक्शन भी बढ़ता जाता बढ़ता जाता, कितना बढ़ता कि वो इस मोशन को रोक पा। मोशन को रोकने के लिए एग्जैक्टली 2 न्यूटन के फोर्स लगने की ज़रूरत है। इस केस में हम देखेंगे भाई फ्रिक्शन की जो एक्चुअली वैल्यू आने वाली है वो 2 न्यूटन के ही बराबर आएगी। तो यहाँ पे हम कायदे से लिख सकते हैं भाई friction is always less than और equal to mu times N. ये हमें समझना है, इस तरीके के कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं। और यहाँ पे जो म्यू की वैल्यू होती है वो डायनामिक, काइनेटिक या स्टैटिक दो तरीके का फ्रिक्शन होता है, उसको भी अभी डिटेल में समझेंगे, कुछ क्वेश्चंस वगैरह सॉल्व करते हैं। The coefficient of static friction mu s between block A of mass 2 kilogram and the table as shown in the figure is 0.2. तो यहाँ पर हमारे पास म्यू की वैल्यू दी हुई है भाई, इस जगह पर म्यू की वैल्यू दी हुई है 0.2। Alright, what would be the maximum mass value of block B so that the two blocks do not move? The string and pulley are assumed to be smooth and massless. तो बहुत ही अच्छा सवाल है। देखो यहाँ पर एक ब्लॉक बी है, इसके ऊपर नीचे की तरफ कुछ फोर्स लगेगा mg। ब्लॉक बी नीचे चलना चाहता है, उसको कौन रोक रहा है? यहाँ पे टेंशन लग रही है। अच्छा, रस्सी में टेंशन है तो इसमें भी टेंशन होगी टी, ठीक है। अच्छा, ब्लॉक का नीचे एक्सेलरेशन होगा तो इसका भी इस तरफ एक्सेलरेशन होगा। अगर इसका इस तरफ एक्सेलरेशन होगा तो यहाँ पे वो घिसटेगा, रिलेटिव मोशन हो जाएगा, ग्राउंड नहीं जा रहा है कहीं, ब्लॉक आगे जाना चाह रहा है, फ्रिक्शन ऐसा होने नहीं देगा। फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है? म्यू टाइम्स एन के बराबर, करेक्ट। तो पता करो यहाँ पर टेंशन की कितनी मैक्सिमम वैल्यू हो सकती है, उससे पता चल जाएगा कि इसके मास की कितनी मैक्सिमम वैल्यू हो सकती है। बहुत ही अच्छा सवाल है, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है ए। सॉल्व करना शुरू करते हैं। देखो हमारे पास फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू है पहले वो पता कर लेंगे, उसकी वैल्यू होती है म्यू टाइम्स एन। यहाँ पर म्यू की वैल्यू है पॉइंट टू। नॉर्मल रिएक्शन किसका लिया जाएगा?
नॉर्मल रिएक्शन यहाँ पे कुछ फोर्स लग रहा होगा, देखो इस ए के ऊपर कुछ नीचे की तरफ लगा होगा एम जी, और उसी को बचाने के लिए यहाँ पर नॉर्मल रिएक्शन इस तरीके से लग रहा होगा। ब्लॉक का मास दिया हुआ है टू, तो यहाँ पर यह हो जाएगा हमारे पास ट्वेंटी न्यूटन, है ना, तो एन की वैल्यू भी हो जाती है टू इंटू ट्वेंटी, इसकी वैल्यू आ जाती है हमारे पास फोर न्यूटन। हमारे पास मैक्सिमम फ्रिक्शन का फोर्स लग सकता है। फ्रिक्शन के फोर्स का दिशा कौन सी होगी? फ्रिक्शन का फोर्स लगेगा इस तरफ ऐसे। तो अगर इस ब्लॉक को मूव नहीं करना है तो टेंशन की जो मैक्सिमम वैल्यू हो सकती है वो कितनी हो सकती है, यहाँ से मुझे पता चल जाता है टेंशन की जो मैक्सिमम वैल्यू हो सकती है वो भी आ जाती है फोर न्यूटन। अच्छा, टेंशन की मैक्सिमम वैल्यू आ गई है मेरे पास फोर न्यूटन, तो यहाँ पर हम लिख देंगे four newton is equal to M G. यहाँ से मास की जो वैल्यू आ जाती है, मास की वैल्यू आ जाती है four upon ten which is equal to point four kilogram. A is the correct answer. बहुत ही अच्छा सवाल था। A system consists of three masses M1, M2 and M3 connected by a string passing over a pulley P. The masses M1 hangs freely and M2 and M3 are on rough horizontal surface. The pulley is frictionless and negligible mass. The downward acceleration of mass M1 is. तो हमें बताना भाई इसका नीचे की तरफ एक्सेलरेशन कितना होगा। पहली बात तो हमने यहाँ पे मान ही लिया कि इसका नीचे की तरफ कुछ एक्सेलरेशन हो रहा है। क्यों हो रहा है इसका नीचे की तरफ एक्सेलरेशन? क्योंकि इसके ऊपर नीचे की तरफ कुछ फोर्स लग रहे होंगे इस तरीके से एम वन जी। अब यहाँ पर आपको सॉल्व करना है, बताना है कि भाई इसके एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी होने वाली है। हमारे पास सारे के सारे मासेस को m के बराबर मानना है, तो इसको भी मैं एम वन जी क्यों लिखूँ, इसको एम जी ही लिख देता हूँ। बहुत ही अच्छा सवाल है और यहाँ पे आप इसको सिस्टम बना के सॉल्व करने की कोशिश करना, है ना। आप इसको इस तरीके से खोल देना तो हमारे पास अब ये एक स्ट्रेट फ्लैट सरफेस पे आ जाएगा। इसके ऊपर इस तरफ देखो, इसको नीचे खींचा जा रहा था ना एम जी से, तो इसको आप बोल देना इस तरफ खींचा जा रहा है एम जी से। इन सभी का एक्सेलरेशन इस तरफ ए के बराबर हो जाता है। फ्रिक्शन कहाँ कहाँ लगेगा सोचो, बहुत अच्छा सवाल है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है सी। सॉल्व करते हैं कैसे। देखो सबसे पहले तो फ्रिक्शन कहाँ कहाँ लगेगा। इसका एक्सेलरेशन इधर हो रहा है ए, इसका भी एक्सेलरेशन इधर हो रहा है ए, यहाँ पर लगेगा फ्रिक्शन, यहाँ पर लगेगा फ्रिक्शन, दोनों अलग अलग भी हो सकते हैं, मैग्नीट्यूड में चेक कर लेंगे अभी। ऑलराइट, अच्छा अब हमारे पास बॉडी मूव हो रही है तो फ्रिक्शन अब मैक्सिमम जितना लग सकता था उतना लग जाएगा। तो फ्रिक्शन की वैल्यू कितनी होती है, वो होती है म्यू टाइम्स नॉर्मल रिएक्शन।
इन दोनों ब्लॉक के केस के लिए देखो इन पे नीचे की तरफ फोर्स लग रहा है mg, ऊपर की तरफ लग रहा है नॉर्मल रिएक्शन। क्योंकि ब्लॉक्स ऊपर नीचे मूव नहीं हो रहे हैं, ब्लॉक तो सिर्फ इधर जा रहे हैं, तो ऊपर नीचे वाले फोर्सेस बैलेंस हैं, तो एन की वैल्यू mg के बराबर है, तो इसको मैं लिख दूंगा mu times mg। All right, एक फ्रिक्शन का फोर्स था ये, तो यहाँ पे तो दो फ्रिक्शन के फोर्सेस लग रहे हैं, ठीक। अब इसी को हम थोड़ा सा ना देखो मैं इसको खोल के बनाता हूँ। यहाँ पर हमारे पास ये है m1 और ये इस तरीके से बंधा हुआ है m2, यहाँ पे ये बंधा हुआ है हमारे पास m3, इस तरीके से। तीनों के तीनों मास m ही हैं, लेकिन देखते हैं। अच्छा, इनको ड्राइव करने वाला फोर्स कौन सा है? पहली बात तो ये यहाँ पर इस तरीके से नीचे आ रहा था, इसी को तो मैंने इधर खोल दिया ना, ऐसे खोल दिया, तब ये सारे के सारे इस तरफ मूव हो रहे होंगे, इन सभी का एक्सेलरेशन तो है इस तरफ ए के बराबर। फ्रिक्शन का फोर्स कहाँ कहाँ लग रहा है? सारे फोर्सेस बनाओ। फ्रिक्शन इधर लग रहा है, इधर लग रहा है, फ्रिक्शन बेसिकली रोकने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पे फ्रिक्शन को मैं बना दूंगा इस तरीके से, भाई ये रहा फ्रिक्शन, ये रहा फ्रिक्शन, ऐसे। खींच कौन रहा था? ये तो अपोजिंग फोर्सेस हो गए। ड्राइविंग फोर्स कौन है? इसको mg नीचे खींच रहा था। यहाँ पर मैं बना दूंगा भाई mg इस तरफ है, ये लो mg इधर आ गया। अब इस सिस्टम पर, इस सिस्टम के लिए मैं इक्वेशन लिख सकता हूँ। क्या इक्वेशन लिखूंगा यहाँ पे? देखो पहली बात तो इससे बना देते हैं हम सिस्टम ऐसे। आपको एक्चुअली ड्राइंग करने की जरूरत नहीं, आप तो सीधे चुटकियों में आंसर इक्वेशन लिखना। देखो इक्वेशन क्या हो जाएगी, इस दिशा में एक्सेलरेशन है तो इस दिशा को पॉजिटिव मानेंगे, हम लिखेंगे m g minus F minus F, देखो दो एफ लगे, भूलना मत, will be equal to three M into acceleration. Mass three M है, सिस्टम का मास थ्री एम है, यहाँ से हमारे पास एक्सेलरेशन की सीधे वैल्यू आ जाएगी, तो m g minus two times friction की वैल्यू कितनी है, म्यू एम जी, तो two mu m g will be equal to three M A. Mass से मास से मास कट गए, हमारे पास जी की वैल्यू कॉमन ले लोगे, एक्सेलरेशन की वैल्यू आ जाती है g by three one minus two mu. Option C is the correct answer. A body of mass m is kept on a rough horizontal surface. Coefficient of friction is mu. A horizontal force is applied on the body, but it does not move. The resultant of normal reaction and the frictional force acting on the object is given by capital F, where F is. बहुत अच्छा सवाल है, फ्री बॉडी डायग्राम बनाना है तो अच्छे से नीट एंड क्लीन डायग्राम बनाओ और जो पूछा है वो बताओ, फिर सोल्यूशन देखते हैं। इसका करेक्ट आंसर है डी। सॉल्व करते हैं कैसे आया। तो देखो हमारे पास पहले एक फ्लोर बनाएंगे, उस पर एक ब्लॉक को रख देते हैं इस तरीके से, ठीक। अब इस ब्लॉक के ऊपर नीचे की तरफ फोर्स लगा होगा mg का, इस तरीके से, ये रहा mg।
ऊपर की तरफ हमें नॉर्मल रिएक्शन मिलेगी, यहाँ पर इस तरीके से मिल गई नॉर्मल रिएक्शन। फिर हमने क्या बोल दिया, हमने इस दिशा में कुछ फोर्स लगाया है और फोर्स लगाया लेकिन it does not move. Does not move का मतलब क्या है, इसका मतलब फ्रिक्शन सफिशिएंट था। मैं जितना भी फोर्स लगाता हूँ, मान लो मैंने यहाँ पे लगा दिया है फोर्स एफ, तो उतना ही हमारे पास फ्रिक्शन का फोर्स लग जाता है। ठीक, ऑलराइट, फ्रिक्शन का फोर्स लग जाता है, लेकिन फ्रिक्शन के फोर्स की एक लिमिट है। ऐसा नहीं है कि ये फोर्स बढ़ाता जाऊंगा बढ़ाता जाऊंगा तो फ्रिक्शन भी बढ़ता जाएगा। तो हमारे पास एक लिमिट है। क्या लिमिट है? Friction will be less than और equal to mu times N which is equal to mu times M G के बराबर। ठीक, हमारे पास लिमिट भी आ गई। सवाल पूछा है the resultant of normal reaction and the frictional force acting on the object. ये रहा नॉर्मल रिएक्शन, ये रहा फ्रिक्शनल फोर्स, इन दोनों का रिजल्टेंट बनाना है। तो देखो इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं। ये रहा मेरा ब्लॉक, ब्लॉक पे ऊपर की तरफ लगा था नॉर्मल रिएक्शन, ब्लॉक के ऊपर इस दिशा में लगा है हमारे पास फ्रिक्शन का फोर्स इस तरीके से। ऑलराइट, इन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा वो कुछ इस तरीके से लगने वाला है, ये ऐसा। ओके, अब यहां से हमारे पास इसकी जो वैल्यू है, इसको रिजल्टेंट को एफ वेक्टर लिखा है। एफ वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड है उसको हम कैसे लिख सकते हैं, बेसिकली ये वाली लेंथ लिखनी है, तो this length will be equal to क्या, पाइथागोरस थ्योरम से लगा दो, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर विल बी इसका स्क्वायर। तो एफ का square will be equal to small F का स्क्वायर प्लस एन का स्क्वायर। यहाँ पर हमारे पास एफ का जो मैग्नीट्यूड है उसकी वैल्यू आ जाती है अंडर रूट ऑफ एफ का स्क्वायर प्लस एन का स्क्वायर। अब एक बात बताओ, मेरे पास एन की वैल्यू तो मुझे पता है भाई, एन की वैल्यू एम जी के बराबर है, तो इसको एक काम करते हैं यहाँ पर ही लिख देते हैं हम, इसकी वैल्यू है एम जी के बराबर, तो इसका हमारे पास हो जाएगा square M square G square. ठीक, लेकिन ये जो फ्रिक्शन का फोर्स है ना, इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू मुझे नहीं पता, इसकी लिमिटिंग वैल्यू पता है कि भाई इसकी मैक्सिमम वैल्यू इतनी है। अब यहाँ पे आप देखो फ्रिक्शन की वैल्यू अगर जीरो होती तो फ्रिक्शन, ये जो एफ की वैल्यू है वो इसके बराबर होती। जैसे जैसे मैं इसकी वैल्यू बढ़ाता जाऊंगा ये वाली वैल्यू भी बढ़ती जाएगी, तो इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है जब आएगी तभी इसकी भी मैक्सिमम वैल्यू आएगी। तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि भाई हमारे पास जो फोर्स एफ का मैग्नीट्यूड है वो हमेशा इसकी जो भी मैक्सिमम वैल्यू है पॉसिबल उससे या तो बराबर होगा या उससे छोटा होगा, उससे बड़ा नहीं हो सकता, तो इसलिए हमने ये वाला साइन लगा दिया। और यहाँ पर अब हम रख देंगे इसकी मैक्सिमम वैल्यू जो हो जाती है mu square M square G square plus M square G square, इस तरीके से आ जाएगा, करेक्ट है ना। तो यहाँ से हमारे पास एम जी को हम कॉमन निकाल लेंगे, अंडर रूट में बचता हमारे पास one plus mu square, D is the correct answer.
फ्रिक्शन की जो वैल्यू होती है, फ्रिक्शन का जो फोर्स होता है उसकी वैल्यू होती है म्यू टाइम्स नॉर्मल रिएक्शन। लेकिन ये म्यू की भी दो वैल्यू होती है, एक स्टैटिक फ्रिक्शन होता है, एक Kinetic Friction होता है। दोनों चीज़ों को देखते हैं। स्टैटिक का मतलब जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है भाई, अगर रिलेटिव मोशन नहीं हो रहा है, बेसिकली वो चीज़ उसके ऊपर फिसल नहीं रही है, यानी वो उसके ऊपर स्टैटिक है, तो वहाँ पे हमारे पास स्टैटिक फ्रिक्शन लगता है, नहीं तो फिर हमारे पास Kinetic Friction लगता है। अब जो स्टैटिक फ्रिक्शन होता है वो सेल्फ एडजस्टिंग होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि भाई अगर मैं फोर्स लगाऊंगा ही नहीं तो फ्रिक्शन लगेगा क्यों? जितना हम फोर्स लगाएंगे उतना ही फ्रिक्शन लगता है, और यहाँ पर इसको हम बोलेंगे सेल्फ एडजस्टिंग नेचर। ठीक है, तो चलो इसका ग्राफ बनाने की कोशिश करते हैं। हम देखते हैं कि भाई हमने कुछ फोर्स लगाया है, यहाँ पे फोर्स की वैल्यू हम बढ़ाएंगे और हम देखते हैं कि बाकी रिवर्स में फ्रिक्शन का फोर्स कितना लगा है, उसको हम मेजर यहाँ पे करेंगे, सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो मैंने थोड़ा सा फोर्स लगाया, पहली बात तो मैंने कोई फोर्स ही नहीं लगाया तो फ्रिक्शन का भी फोर्स नहीं लगेगा, जीरो जीरो हमारे पास यहाँ रहने वाला है। तो फिर ये वाला फोर्स मैं थोड़ा सा बढ़ाऊंगा तो अभी तक ब्लॉक मूव नहीं हो रहा है, इसका मतलब उतना ही इक्वल हमारे पास फ्रिक्शन का फोर्स लग रहा होगा, और ये स्टैटिक फ्रिक्शन कहलाएगा, है ना। तो यहाँ पर हमारे पास जो ग्राफ आएगा वो एग्जैक्टली इस तरीके का होता है, है ना। जितना मेरे पास फोर्स लगाता हूँ एग्जैक्टली उतना फ्रिक्शन का फोर्स होता है। तो यहाँ पे हम ये भी बोल सकते हैं भाई कि इसका जो एंगल होगा ना वो 45 डिग्री का ही होगा। ठीक, ऑलराइट। तो हमारे पास फिर मैं फोर्स बढ़ाता जा रहा हूँ, बढ़ाता जा रहा हूँ, बढ़ाता जा रहा हूँ, फोर्स को मैंने इतना बढ़ा दिया, फ्रिक्शन का फोर्स भी उतना बढ़ गया, लेकिन हमें पता है फ्रिक्शन की एक अपर लिमिट होती है। फ्रिक्शन का जो फोर्स होता है हमें पता है फ्रिक्शन का force will always be less than और equal to mu times normal reaction. अब यहाँ पे जो म्यू की वैल्यू यूज हो रही है वो स्टैटिक वाली यूज होगी, क्योंकि अभी तक ब्लॉक हमारा स्टैटिक है, तो ये म्यू एस आ जाएगा। तो देखो हम मान लो इस लिमिट पे पहुंच गए, ये है वो लिमिट जिसको हम बोलते हैं mu S times normal reaction. ये हमारे पास फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू है। ठीक, अब मैं मान नहीं रहा, मैं इसके बाद फिर भी थोड़ा सा और फ्रिक्शन फोर्स लगा दूंगा। कौन सा वाला फोर्स? मैं जो फोर्स लगा था मैं कहा अब मैं और बढ़ाऊंगा, तो मुझे पता है फ्रिक्शन अब और बढ़ नहीं सकता, फ्रिक्शन और बढ़ नहीं सकता, तो हमारा ब्लॉक आगे अब मूव होना शुरू हो जाएगा। ब्लॉक मूव होना शुरू होएगा तो अब हम बोलेंगे हमारे पास Kinetic Friction लगेगा। तो बेसिकली हम बोल सकते हैं इस रीजन में, ये जो रीजन था इसमें हमारा ब्लॉक वॉजेंट मूविंग, या फिर मैं यूँ लिख देता हूँ नो रिलेटिव मोशन, इस तरीके से हम लिख देते हैं। लेकिन इसके आगे का जो रीजन है उसमें पता है हमारे पास कि अब यहाँ पर रिलेटिव मोशन होगा, तो उसको स्लिपिंग लिख दो, स्लाइडिंग लिख दो, है ना, कुछ भी आप बोल सकते हो। ठीक है, यहाँ पे स्लाइडिंग हो रही है। अब यहाँ पे ऐसा देखा गया है कि भाई मैं फोर्स की वैल्यू बढ़ाता जा रहा हूँ और फ्रिक्शन की वैल्यू अब एक मैक्सिमम लिमिट आ गई तो वो भी उतनी ही रहती, उससे ज़्यादा जा नहीं सकती थी। ऐसा हमारे पास ग्राफ होना चाहिए था यहाँ से यहाँ फिर इस तरीके से, लेकिन अच्छा ऑब्जर्व किया गया है, प्रैक्टिकल रीजंस के कारण से कुछ होंगे, अब हमें डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं। हमारे पास जो Kinetic Friction होता है वो थोड़ा सा कम होता है स्टैटिक फ्रिक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू होती है उससे। तो अब हमारे पास फ्रिक्शन का फोर्स कुछ इस तरीके से आएगा ये।
और ये वाली जो वैल्यू है इसको हम बोलते हैं कि भाई this is kinetic friction, kinetic friction. तो आपसे इस तरीके का ग्राफ भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। इस Kinetic Friction की जो वैल्यू होती है वो होती है म्यू के टाइम्स नॉर्मल रिएक्शन के बराबर। तो हमारे पास ये फ्रिक्शन का ग्राफ होता है। ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा, एक छोटा सा पार्ट है बहुत ही प्यारे से क्रैश कोर्स का, जिसमें हमने सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स कलरफुल तरीके से और इतने सारे PYQs करें कि आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी, साथ में पूरी लर्निंग भी हो जाएगी। Link is in the description पूरे के पूरे क्रैश कोर्स में। मैं आपका इंतजार कर रहा हूँ कलरफुल ग्राफिक्स के साथ, बहुत सारे PYQs के साथ। आ जाओ, जल्दी मिलते हैं।